नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव सर आप सभी का Gaurav ITI ClassesA में स्वागत करता हूं। आज का हमारा क्लास WCS का है जो कि first year के लिए है और first year में सभी का trade कॉमन होता है, चाहे आप इलेक्ट्रिकल ग्रुप से हो या फिर मैकेनिकल ग्रुप से हो, सभी के लिए कॉमन होता है first year का WCS का। तो इससे पहले हम क्वेश्चन नंबर 75 तक कर चुके थे, आज हम क्वेश्चन नंबर 76 से करना शुरू करेंगे। आज का भी क्लास जो है काफ़ी कैलकुलेटिव होने वाला है, तो इसलिए आप लोग पेन पेपर लेकर के बैठिए ताकि आप लोग भी क्वेश्चन को बनाते चलिएगा। क्वेश्चन लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपको pdf मिल जाएगा और हम जो कैलकुलेशन करते हैं उसमें आप लोग को जो सूत्र आता है उसको नोट करते चलिएगा, ठीक है। उसी के साथ हम शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन नंबर 76 से। pdf के लिए Gaurav ITI ClassesA नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। तो 76 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, दिए गए ब्लॉक का भार, यानी कि कोई एक ब्लॉक यानी कि टुकड़ा है, किलोग्राम में क्या होगा, यानी कि इसका भार पूछ रहा है किलोग्राम में क्या होगा। भार यानी वेट, डब्ल्यू से भी कर सकते हैं या फिर एम से भी हमसे सूचित कर सकते हैं। यदि उसका आयतन, आयतन वॉल्यूम मतलब भी 320 सेंटीमीटर और घनत्व यानी कि जिसे रो से सूचित करते हैं हम घनत्व को यानी डेंसिटी, वो 9.8 ग्राम सेंटीमीटर पर क्यूब है। तो इसका निकालना हमें क्या है, हमें निकालना है इसका भार, यानी कि हमें एम हमें निकालना है, ठीक है। और हमें दिया गया है कि क्या सब इसमें हमें दिया गया है आयतन यानी कि वॉल्यूम भी हमारा दिया गया है कितना, वो हमारा दिया गया 320 सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। उसके बाद हमारा दिया गया है घनत्व जिसे हम रो से सूचित करते हैं, रो, रो इक्वल टू हो जाएगा nine point, sorry, sorry, eight point nine gram पर सी एम क्यूब, इतना हमें दिया गया है। और निकालना है हमें क्या, एम। तो आपको सूत्र याद होगा, rho equal to M upon V होता है, ठीक। जहाँ पे रो क्या है हमारा, रो हमारा घनत्व है, एम क्या है, एम हमारा मास यानी कि द्रव्यमान है, और उसके बाद भी जो है वो हमारा वॉल्यूम यानी कि आयतन है। तो हमें निकालना है इसमें से एम। तो एम निकालने के लिए हम इस तरह से कर सक, वहाँ यहाँ पे 1 दे सकते हैं किसी भी संख्या के नीचे में। हम अगर एम निकालना है तो एम इक्वल टू हो जाएगा, इसको हम इस साइड ले आएंगे तो क्या हो जाएगा, एम इक्वल टू हमारा हो जाएगा, रो को हम भी से गुणा करेंगे तो रो भी, ठीक है, इतना हो गया। अब हम इसको सूत्र में बैठा देते हैं, एम इक्वल टू रो का मान कितना दिया गया है, nine, eight point nine gram पर सी एम क्यूब, और इसको गुना कितना से करना है, गुना करना है हमें 320 से। तो यहाँ एक अंक बाद दशमलव है, इस दशमलव को अगर हम हटाना चाहें तो हम हटा सकते हैं और यहाँ से एक जीरो काट सकते हैं। इतना समझ में आ गया। अब हमें सिंपली कर-, करना क्या है, हमें गुना करना है, 89 को गुना करना है 32 से, ठीक है। 89 को हम 32 से गुना करेंगे और हमारा किस में आ रहा है, ये आ रहा है हमारा ग्राम सेंटीमीटर क्यूब में, और हमें आंसर निकालना है। यहाँ पे देखिए आंसर हमारा कर रहा है किलोग्राम में निकालने के लिए, तो लास्ट में इसे किलोग्राम में भी बदलना पड़ेगा, ठीक है।
हम इसमें निकालेंगे तो अगर हम नवासी को गुणा करेंगे बत्तीस से तो इसको हम गुणा कर लेते हैं, तो इसको गुणा करने के बाद होता है हमारा ट्वेंटी एट फोर एट, ठीक है, हमारा अट्ठाईस सौ अड़तालीस हमारा आता है ग्राम पर सी एम क्यूब में, ठीक है। अब इसको हमें बदलना क्या है, किलोग्राम में, तो किलोग्राम में अगर बदलना होगा तो तीन अंक पीछे हम दशमलव लगा देंगे, यानी कि एक हज़ार होता है एक ग्राम में, यानी कि एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होता है, तो हम तीन अंक पीछे दशमलव लगा देंगे तो हमारा हो जाएगा दो पॉइंट आठ चार आठ किलोग्राम के जी, यानी कि यहाँ पे दो पॉइंट आठ चार आठ के जी। देखते हैं कहीं है, हम्म, दो पॉइंट आठ चार आठ, यानी ऑप्शन नंबर बी में यहाँ दिया गया है, आप लोग देख लीजिए, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि दो पॉइंट एट फोर एट। अब अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, सतहत्तर नंबर क्वेश्चन कर रहा है, यदि धातु का भार यानी भार यानी वेट कर रहा है अगर सिक्स पॉइंट फाइव है, ठीक है, सिक्स पॉइंट फाइव किलोग्राम हवा में, यानी कि धातु का जो भार है सिक्स पॉइंट फाइव किलोग्राम हवा में है तथा तीन पॉइंट पाँच किलोग्राम यानी कि यह साढ़े छः किलो, अ, किलोग्राम हवा में और साढ़े तीन किलोग्राम पानी में है, तो धातु का विशिष्ट गुरुत्व क्या होगा। तो इससे पहले भी हम विशिष्ट गुरुत्व वाला यानी कि क्वेश्चन कर चुके थे। तो विशिष्ट गुरुत्व का फॉर्मूला क्या होता है, धातु का हवा में भार बटा पानी में कम हुआ भार, धातु का हवा में भार बटा पानी में कम हुआ भार। तो इसका हम सूत्र भी लिखेंगे अभी, तो पहले हम इसका सूत्र लिख लेते हैं, इसको साइड में रखते हैं, ठीक है। इसका सूत्र क्या होता है, विशिष्ट गुरुत्व यानी कि स्पेसिफिक ग्रेविटी, स्पेसिफिक ग्रेविटी मतलब होता है ठोस का हवा में भार बटा पानी में कम हुआ भार, ठीक है। तो हमारा ठोस का हवा में कितना भार है, तो यहाँ पे हमारा ठोस है ये धातु और इसका भार है हमारा सिक्स पॉइंट फाइव किलोग्राम, तो हम सिक्स पॉइंट फाइव किलोग्राम ले लेते हैं और इसको ये केजी में, तो केजी इसका मात्रा लिख लेते हैं। और नीचे में पानी में कम हुआ भार, तो पानी में कम हुआ भार निकालने के देखिए इसको क्या है, पानी में हमारा भार हो गया तीन पॉइंट पाँच किलोग्राम, यहाँ पे तीन पॉइंट पाँच किलोग्राम हमारा पानी में है और हवा में है कितना सिक्स पॉइंट फाइव। तो हमें पानी में जाने के बाद कितना भार कम हुआ, यानी कि टोटल इतना है और पानी में इतना बचा, तो कितना भार कम हुआ, तो हम घटा लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव में से थ्री पॉइंट फाइव को अगर घटाएंगे तो हमारा थ्री मिलेगा, ठीक है। तो हमारा मिलेगा जैसे सिक्स पॉइंट फाइव में से हमें क्या घटाना है थ्री पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट और यहाँ पे थ्री हो जाएगा, तो हमें मिला क्या थ्री। तो पानी में कम हुआ भार कितना है थ्री है, ठीक है। अब इसको दशमलव को हटा देते हैं और ऊपर अगर दशमलव हटाएंगे तो नीचे एक जीरो आ जाएगा, ठीक है। अब जीरो आता है, इसको हम काटिए, किससे कटेगा कैसे, ये भी केजी में है। अब देखिए इसको काटिए, तीस से तीस दूनी साठ हो जाएगा, उसके बाद बचेगा पाँच, और इसके बाद फिर एक तीस से नहीं लगेगा, एक दशमलव लगेगा, फिर जीरो आ जाएगा, ये पचास हो जाएगा, फिर तीस एक कम तीस, यहाँ बचेगा फिर कितना बीस, और बीस के बाद फिर एक जीरो लगाना पड़ेगा यानी कि दो सौ, तो फिर सिक्स, और फिर इसके बाद नीचे बचेगा जीरो दो, फिर आ जाएगा सिक्स, यानी कि two point one six six, और इसका अगर भागा देते चलिएगा तो ये सिक्स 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 आता जाएगा, तो यही इसका आंसर हो जाएगा किलोग्राम में। देखते हैं क्या है कहीं, कितना नंबर क्वेश्चन है ये, ये क्वेश्चन नंबर है सतहत्तर, इसका six two point one six six यानी कि ऑप्शन नंबर इसका सी में दिख रहा है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये सतहत्तर नंबर क्वेश्चन था, ठीक है। अब इसके बाद अठहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या करा है, एक कार का भार बल अस्सी किलोग्राम तथा द्रव्यमान होता है, यानी कि इसका क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ी है, इसका एक बार देखते हैं क्या है। एक कार का भार बल, ये क्वेश्चन कुछ सही नहीं दिख रहा है, ऐसा ये कैसे कैसे छप गया है इसका। एक काम करते हैं, इसको हम अगला सेशन में बता देंगे, क्योंकि इसमें क्वेश्चन ही समझ में नहीं आ रहा। एक कार का भार बल अस्सी किलोग्राम का द्रव्यमान होता है, यानी भार भी होता है द्रव्यमान भी होता है, इसका कोई बात नहीं, इसका हम अगले क्लास में इसका देखेंगे क्या है इसका क्वेश्चन, और फिर इसका कुछ अगर निकलेगा तो अगला क्लास में कराएंगे, ठीक है। तो अब इसके आगे चलते हैं, इसको देखेंगे अगले क्लास में। तो अगला हमारा है सेवेंटी नाइन, यहाँ कह रहा है गति का सूत्र क्या होता है, यानी कि गति का सूत्र क्या है, गति को चाल भी कहते हैं, यानी कि गति का सूत्र क्या होता है, स्पीड का, स्पीड का फॉर्मूला हमारा क्या होता है। तो गति का सूत्र होता है दूरी बटा समय, यानी कि गति बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। गति और वेग में अंतर है, और वेग बराबर क्या होता है, वेग बराबर, वेग बराबर होता है निश्चित दिशा में तय की गई दूरी बटा समय, यानी कि वेग क्या है, सदिश राशि है, वेग एक सदिश राशि है और गति एक अदिश राशि है, क्योंकि गति में कोई दिशा नहीं होता। वो कहता है कि वो पच्चीस किलोमीटर की स्पीड से जा रहा है, तो वह पच्चीस किलोमीटर की स्पीड से जा रहा है, लेकिन कहाँ जा रहा है, किस दिशा में जा रहा है, ये कहीं भी चर्चा नहीं होता है। तो गति मतलब स्पीड जो होता है उसका कोई भी दिशा नहीं होता है, सिर्फ उसका परिमाण होता है। तो ये हमारा अदिश राशि हो जाएगा। गति हमारा अदिश राशि होता है क्योंकि इसमें कोई दिशा नहीं होता, इसलिए दूरी बटा समय। और वेग जो है वो सदिश राशि होता है क्योंकि निश्चित दिशा में तय की गई दूरी, यानी कि किसी एक ही दिशा, अगर वो पूरब की तरफ जा रहा है तो पूरब की तरफ ही जाएगा, यानी कि निश्चित दिशा में तय की गई दूरी बटा समय, या इसे कह सकते हैं विस्थापन बटा समय, ये भी कह सकते हैं, क्योंकि विस्थापन भी एक निश्चित दिशा में ही तय करती है। तो विस्थापन बटा समय या फिर निश्चित दिशा में तय की गई दूरी बटा हम समय कह सकते हैं वेग। तो वेग हमारा क्या होगा, वेग हमारा सदिश राशि होगा और गति जो है, गति हमारा अदिश राशि होता है। इसको समझ गए। तो गति का सूत्र क्या होता है, दूरी बटा समय। इसमें है कहीं क्या, तय की गई दूरी बटा समय, वेग में परिवर्तन बटा समय, निश्चित दिशा में तय की, देखिए निश्चित दिशा में तय की गई दूरी बटा समय, ये क्या है, वेग है। उसके बाद यहाँ तय की गई दूरी बटा समय, सिर्फ है तय की गई दूरी बटा समय। तो इसका क्वेश्चन नंबर उनासी का ये सही हो जाएगा, क्योंकि तय की गई दूरी, यहाँ पे कोई दिशा का बात नहीं कर रहा है, इसलिए इसका right answer option number A हो जाएगा। अब अस्सी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अस्सी करा है गति की इकाई क्या है, यानी कि गति को किस चीज़ में मापते हैं। तो गति को देखिए, दूरी है, दूरी को हम किस चीज़ में मापते हैं, मीटर में, और समय को, समय को मापते हैं सेकेंड, तो मीटर बटा सेकेंड। तो इसका जो क्या अस्सी नंबर है, अस्सी नंबर, अस्सी नंबर में कह रहा है कि गति का इकाई क्या है, तो मीटर पर सेकेंड होगा इसका, ठीक है, मीटर, मीटर पर सेकेंड। तो इसका यही होता है सूत्र, मीटर पर सेकेंड। तो किसमें है, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है मीटर पर सेकेंड, ठीक है। हम एक नया पेज ले लेते हैं, यहाँ से दिख रहा है, हाँ ठीक है। तो हमारा अस्सी नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब हमारा इक्यासी नंबर क्वेश्चन कर रहा है वेग का सूत्र क्या होता है, यानी कि हम गति इससे पहले बताए थे, अब बताते हैं हम वेग का सूत्र क्या होता है। तो वेग का तय की गई दूरी बटा समय, ये नहीं होगा, ये गति का होता है। निश्चित दिशा में तय की गई दूरी बटा समय, सही बात, वेग जो है वो निश्चित दिशा में होता है, वेग एक सदिश राशि है, तो निश्चित दिशा में तय की गई दूरी बटा समय हो जाएगा इसका राइट आंसर। या फिर कह सकते हैं इसे विस्थापन बटा समय भी हम कह सकते हैं। कहिए आप निश्चित दिशा में तय की गई दूरी बटा समय या फिर विस्थापन बटा समय, बात एक ही होगा। तो इसका right answer option number B हो जाएगा, इसको तो बताने की जरूरत नहीं है पेज पे। अब क्वेश्चन नंबर बेरासी क्या कहता है, बेरासी कहता है वेग की इकाई क्या होगी। इसमें कह रहा है वेग की इकाई क्या होगी, तो अब हम वेग की इकाई निकालेंगे। जैसे दूरी की इकाई क्या थी, मीटर पर सेकेंड, तो वेग की इकाई क्या होगी, तो वेग की इकाई हम निकाल के एक बार दिखा देते हैं, ठीक है। तो देखिए वेग की इकाई पूछ रही, तो वेग और चाल दोनों का इकाई जो है वो दोनों समान ही होता है, क्योंकि देखिए वेग में भी दूरी तय करता है और समय रहता है, और चाल में, चाल में भी दूरी तय करता है और समा-, समय रहता है। तो चाल में भी और वेग में भी दोनों में समान रहता है, लेकिन एक बात होता है कि वेग में निश्चित दिशा होता है, तो दिशा निश्चित होने से इसका जो यूनिट है, इकाई है, इसका कोई परिवर्तन नहीं होता है, तो इसलिए इसका right answer option number A ही हो जाएगा, यानी कि मीटर पर सेकेंड ही इसका भी आंसर हो जाएगा। अब तिरासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं।
अब देखिए तिरासी नंबर में क्या कहता है, तिरासी नंबर कहता है जिस वस्तु में परिमाण या साइज होता है उसे क्या कहते हैं, यानी सिर्फ परिमाण या साइज कह रहा है, यानी कि इसमें परिमाण के साथ साथ दिशा नहीं कह रहा है, या परिमाण या साइज रहता है, तो इसमें हो जाएगा हमारा गति, वेग, सदिश राशि, अदिश राशि। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अदिश राशि। अदिश राशि में सिर्फ व सिर्फ परिमाण होता है, यानी कि दिशा का ज्ञान उसमें नहीं होता है, तो ये परिमाण सिर्फ रहेगा तो अदिश राशि। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौरासी है, यदि वस्तु में परिमाण और वेग दोनों हो तो उसे क्या कहते हैं। अगर वस्तु में परिमाण और वेग दोनों हो तो वो हमारा हो जाता है सदिश राशि, यानी कि वेक्टर क्वांटिटी। ठीक है, सदिश होता है जिसमें परिमाण के साथ साथ दिशा का भी ज्ञान होता है, परिमाण और वेग, और वेग क्या है, वेग एक सदिश राशि है, तो ये भी सदिश राशि हो जाएगा, क्योंकि वेग में एक निश्चित दिशा होती है। यहाँ पे वेग दिया गया है, अगर वेग के जगह पे एक दिशा दे देता तो वो भी होता है, यानी कि वस्तु में परिमाण के साथ साथ दिशा का भी ज्ञान होता है, तो वो क्या होता है हमारा सदिश राशि होता है। और सदिश राशि वेग भी है, क्योंकि वेग में निश्चित दिशा में तय की गई दूरी होता है, तो इसलिए इसका right answer option number C हो जाएगा, यानी कि सदिश राशि। चौरासी का राइट आंसर सी हो जाएगा, सदिश राशि। उसके बाद है पचासी नंबर, किसी वस्तु में विस्थापन के परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं, यानी कि विस्थापन के परिवर्तन की दर, विस्थापन क्या है, एक दिशा में चलने वाला दूरी विस्थापन होता है, यानी कि प्रारंभिक बिंदु से अंतिम बिंदु तक की दूरी को क्या कहते हैं, विस्थापन कहते हैं। इसमें कह रहा है विस्थापन में परिवर्तन, यानी कि विस्थापन में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं, विस्थापन में परिवर्तन की दर को हम वेग कहते हैं। वेग या वेलोसिटी, यानी कि हम वेग कहते हैं। इसका लिख सकते हैं विस्थापन बटा समय, तो वेग होता है विस्थापन बटा समय, या फिर निश्चित दिशा में तय की गई दूरी बटा समय। इसको चाहें तो आप लोग लिख सकते हैं विस्थापन बटा समय बराबर वेग। ठीक है, इसका भी राइट आंसर आ गया। अगला है छियासी नंबर क्वेश्चन, क्या कहता है, यदि कोई वस्तु अपने परिवेश के संबंध में अपनी स्थिति को नहीं बदलता है तो उसे क्या कहा जाता है। यानी कि अपने परिवेश के संबंध में, मान लीजिए कि ये कलम है और ये कलम इस तरह से यहाँ पड़ा हुआ है, अब ये अपना स्थान नहीं चेंज कर रहा है, तो ये क्या है, ये बिल्कुल रुका हुआ है, स्थित है, यानी कि ये विराम में है। तो विराम कहीं पे है इसमें, ऑप्शन ए में है वस्तु का गति में होना, ऑप्शन बी में वस्तु का विश्राम में होना, हाँ विश्राम यानी कि विराम में होना, इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, वस्तु का विराम में होना या विश्राम में होना। ठीक, अगर वस्तु अपने आसपास के परिवेश के सापेक्ष अपना स्थिति नहीं बदलता है, अपना दूरी नहीं तय करता है, तो वो हमारा वस्तु विराम में कहलाता है। क्वेश्चन नंबर हमारा एटी सिक्स हो गया, अब एटी सेवन की तरफ चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 87 हमारा क्या कहता है, यदि कोई वस्तु अपने परिवेश के संबंध में अपनी स्थिति को बदलता है तो उसे क्या कहा जाता है। यानी कि आप देखे होंगे कि ट्रेन अपने चलते हुए ट्रेन यानी कि पहले तो रुकी हुई रहती है तो वो विराम में, और फिर चलना शुरू कर देता है, वो क्या, वो गति में हो जाता है। मान लीजिए ये कलम है, अभी ये एकदम से विराम में है, अब हम इसको थोड़ा सा इधर से धक्का देना शुरू किए तो ये हमारा गति में आ गया, यानी कि इसको हम क्या कहते हैं, वस्तु का गति में होना। तो है ऑप्शन में, ऑप्शन ए में है वस्तु का विश्राम में होना, वस्तु का गति में होना, तो इसका right answer option number B हो जाएगा। यानी कोई वस्तु अगर अपने, मान लीजिए ये इसका परिवेश है, यानी कि क्वेश्चन नंबर यहाँ देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर अट्ठासी क्या है, इस कलम का परिवेश है, ये क्या क्या अपना परिवेश को पार कर गया, यानी कि बदल दिया। अब क्वेश्चन नंबर आ गया कितना, सतासी में, फिर क्वेश्चन नंबर चला जाएगा छियासी में, यानी कि ये चलता रहता है, अपने परिवेश को चेंज करता रहता है, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा वस्तु का गति में होना। और ये सब तो कॉमन चीज़ है, आप लोग बच्चे में ही पढ़े होंगे, यानी कि iti का एंट्रेंस एग्जाम देने में इससे अधिक अधिक हार्ड हार्ड क्वेश्चन पढ़े होंगे, ये तो बिल्कुल आसान है। और आप लोग को बता दें कि हम एग्जाम तक आप लोग को पूरा का पूरा WCS हम कंप्लीट करवा देंगे, ठीक है। बहुत सारे बच्चों का कमेंट था कि इतना कम कम क्वेश्चन करा रहे हैं तो क्या एग्जाम तक में ख़त्म हो पाएगा, तो हम आप लोग का एग्जाम तक में पूरा का पूरा क्वेश्चन को ख़त्म कर देंगे, ठीक है। इसके लिए टेंशन नहीं लेना है, लेकिन जितना बताते हैं उसका रिवीजन करते रहिए, क्योंकि इतना तो आप लोग पहले से भी पढ़ चुके हैं, अभी कुछ भूल गए होंगे, कुछ याद भी होगा, इसलिए अगर रिवीजन करते रहिएगा तो आपको हमेशा के लिए याद रहेगा, ठीक है। तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठासी तक, फिर यहाँ पे आ जाएगा कैलकुलेशन और इसको हमें करना पड़ेगा पेज पे। उस वस्तु का वेग क्या होगा जो 21 सेकेंड में एक रेखा, 21 सेकेंड में एक रेखा में एक सौ अड़सठ मीटर की दूरी तय करता है। यानी कि इसमें पूछ रहा है क्या, वेग पूछ रहा है, वेलोसिटी भी क्या होगा यदि टाइम दिया गया है, टी दिया गया है और क्या दिया गया है, डी दिया, यानी कि डी डिस्टेंस दूरी दिया गया है, ठीक है। तो इसको भी हम बनाएंगे, तो इसको आप पेज पे बनाना पड़ेगा, तो हम बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर कितना है, ये क्वेश्चन नंबर है हमारा अठासी, क्वेश्चन नंबर कितना है, 88। इसमें दिया क्या गया है, देखिए वस्तु का वेग क्या होगा, तो वेग यानी कि वेलोसिटी भी बराबर वाट, हमें भी निकालना होगा। इसमें दिया गया है क्या, 21 सेकेंड, यानी कि टाइम हमारा दिया गया है, टाइम बराबर 21 सेकेंड टाइम हमारा दिया गया है। उसके बाद हमारा एक सौ बीस, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे एक सौ अड़सठ मीटर की दूरी, यानी कि इसमें दूरी डिस्टेंस डी दिया गया है हमारा, डी बराबर एक सौ अड़सठ मीटर, इतना तो हमें दिया गया है। अब पूछ हमें निकालना क्या है, भी निकालना है। तो आप लोग सभी पढ़े होंगे कि चाल, चाल बराबर दूरी बट्टा समय, ठीक है, यही भी चाल है, टी यानी कि टाइम है और डिस्टेंस डी है। इस सूत्र पे बैठकर तो आप लोग निकाल सकते हैं। तो v इक्वल टू डी यानी कि एक सौ अड़सठ बटा टी यानी कि इक्कीस सेकेंड। अब इसको काट के हमें निकालना है, ठीक है। अब इसको काटते हैं, ये हमारा कट जाएगा किससे, तीन से कटेगा, तीन सत्ते इक्कीस, और इसको काटेंगे तो तीन तीन पच्चे पंद्रह, तीन पच्चे पंद्रह, एक पे आठ अठारह, तीन छः अठारह यानी कि छप्पन, आठ सत्ते छप्पन। तो इसका राइट आंसर आठ हो जाएगा। देखते हैं अट्ठासी का कहीं आठ मीटर पर सेकेंड है, मीटर पर सेकेंड इसका जो है मात्रक लगा दीजिएगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर बी। तो अट्ठासी का right answer option number B हो जाएगा। अब देखते हैं अगला, अगला है एक अस्सी मीटर लंबी ट्रेन, एक ट्रेन है जो अस्सी मीटर की लंबी है, ठीक है। एक अस्सी मीटर लंबी ट्रेन की गति क्या होगी, यानी कि इसमें सूत्र हमें निकालना क्या है, गति यानी कि स्पीड निकालना है, जो कि बीस सेकेंड में एक सौ बीस मीटर लम, एक सौ बीस लंबे प्लेटफॉर्म को गुजरती है। यानी कि अस्सी मीटर की ट्रेन और एक सौ बीस मीटर लंबे प्लेटफॉर्म से गुजरती है, वो भी बीस सेकेंड में। तो हमें निकालना क्या है इसमें, इसमें ट्रेन की गति निकालना है, यानी कि स्पीड हमारा कितना है ट्रेन का, यानी कि गति हमें ट्रेन का निकालना है। अब हम इसका वेलोसिटी निकालते हैं। अब देखते हैं क्या क्या दिया गया है। एट्टी नाइन नंबर, इसमें क्या है कि अस्सी मीटर लंबी ट्रेन और गुजरती है एक सौ बीस मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को। तो देखिए ये मान लीजिए कि एक ट्रेन है, ये एक ट्रेन है जो कि अस्सी मीटर का है, ठीक है, एक सौ यानी कि ये ट्रेन आपका अस्सी मीटर का है और एक प्लेटफॉर्म है, ये एक प्लेटफॉर्म है जो कि एक सौ बीस मीटर लंबा है। ये अस्सी मीटर का ट्रेन, ये एक सौ बीस मीटर का प्लेटफॉर्म। तो अगर ट्रेन की इंजन की बात किया जाए तो यहाँ से ये शुरू होगा इंजन और जाते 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 यहाँ पे पहुँच जाएगा इंजन। यानी कि इंजन अगर यहाँ पहुँचेगा तो ट्रेन तो अभी भी इतना बचा हुआ रहेगा। यानी कि ये अस्सी मीटर का ट्रेन है, यहाँ से इंजन शुरू किया, ये इंजन जो है यहाँ से शुरू किया और आते आते यहाँ तक आया, यानी कि ये इसका इंजन जो है वो अस्सी मीटर तो दूरी तय कर, यानी कि एक सौ बीस मीटर दूरी तय कर लिया। इंजन एक सौ बीस मीटर दूरी तय कर लिया ना, यहाँ यहाँ से इंजन चलना शुरू किया और यहाँ तक आ गया है, इंजन यहाँ तक आया है, लेकिन इसका ट्रेन जो है वो अभी तक भी पीछे ही है, प्लेटफॉर्म में है ही। तो यहाँ से यहाँ तक तो एक सौ बीस मीटर दूरी तो तय कर ही लिया। अब जो फिर यहाँ से निकलेगा, निकलते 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 एक बार यहाँ इंजन यहाँ आ जाएगा और इसका जो ये पीछे वाला भाग है ये चलते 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 यहाँ आ जाएगा। तो ट्रेन कुछ इस अवस्था में आ जाएगा, तब समझा जाएगा कि ये पूरा का पूरा प्लेटफॉर्म को पार कर गया। तो पूरा का पूरा प्लेटफॉर्म पार करने के लिए पहले तो हमें इंजन को पार करना होगा एक सौ बीस मीटर, उसके बाद ये जो ट्रेन का जो अस्सी मीटर, ये जो ट्रेन का डिब्बा है, अब डिब्बा पार कराया इसको अस्सी मीटर, तो यानी कि हमें एक सौ बीस और ये अस्सी, यानी कि टोटल हमारा दो सौ मीटर का दूरी तय किया। तो हमें दूरी निकल गया कितना, डिस्टेंस हमारा निकल गया 200 मीटर। ध्यान से देखिए, ये आपका एक प्लेटफॉर्म है और ये आपका एक ट्रेन है, यानी कि यहाँ पे इसका इंजन है, यहाँ से चलना शुरू किया ये प्लेटफॉर्म पर तो 120 मीटर तो इसका इंजन चल गया। अब बचा ये ट्रेन तो बचा ही रह गया, लेकिन पूरा ट्रेन गुजरना है, तो पूरा ट्रेन को अगर गुजारना है तो ये पीछे वाला हिस्सा जब तक आगे प्लेटफॉर्म को गुजरेगा तब तक 80 मीटर और इसमें ऐड हो जाएगा। तो वही 80 मीटर हम ऐड करके इसका जो है एक सौ यानी कि 200 मीटर इसका डिस्टेंस हो गया। ठीक है, इतना तो समझ गए सब। इसका टाइम यानी कि टी हमारा दिया गया था कितना, टी हमारा दिया गया है 20 सेकेंड, 20 सेकेंड, ये तो मीटर में है ही और सेकेंड में है ही, लेकिन इसका देखिए एक बार ध्यान में है, यहाँ पे एक आंसर पूछ रहा है किलोमीटर में, तो इसको हमें किलोमीटर में बदल बदलना पड़ेगा बाद में, लेकिन इससे पहले हम देख लेते हैं क्या क्या है। हमारा डिस्टेंस है और टी भी है, तो हमें निकालना क्या है, भी, और भी निकालने के लिए हमें क्या सूत्र है, भी इक्वल टू होता है हमारा D upon T, D upon T. तो भी इक्वल टू डी हमारा कितना है, डी हमारा है 200 बटा टी हमारा कितना है 20, सॉरी नहीं दिखा, देखिए भी जो है वो भी हमारा।